हेलो दोस्तों आज हम इस तरह का एक और टी कॉश्टर तयार करेंगे इससे बनाने के बाद आप किसी भी प्रोजेक्ट में इसका इसका इस्तेमाल कर सकती हैं अगर आप इसे कोटी में डालना चाहती हैं तो ये टिकिया बना कर जोड़ कर आप कोटी बना सकती हैं बेट सीट बना सकती हैं या इसे और बढ़ा कर आप थालपोस बना सकती हैं डॉरमेट बना सकती हैं इसे कई कलर से बना कर आप इसे किसी भी प्रोजेक्ट में डाल सकती ह आएए देखते हैं कैसे बनता है इसे सुरू करने के लिए सबसे पहले हम पांच चेन बना लेंगे एक दो तीन, चार और एक पांच पांच चेन बना लेने के बाद यहाँ पे लाकर इसे फर्स्ट चेन पे जोड़ लेंगे जुटकिया अब एक चेन लेंगे अब यहाँ पे फंदे लेंगे फंदे लेने के बाद बीच में हुग को डाल कर और हम डबल कुरूशिया तियार करेंगे एक तो तीन चार पाच छे साथ आट नौ दस एक्यार बार तेर शोड़ पंदर सुल सत्रा सत्रा अथार उनाइस और एक बीश देखिए आपे हम 20 डबल कुरूशिया इस तरह से तयार कर लिए हैं अब तयार कर लेने के बाद इसे यहाँ पे लाके जोड लेंगे जुट किया अब चेन ले लेंगे चेन की संख्या दो और डबल कुरूशिया यहाँ से हम तयार करेंगे एक डबल कुरूशिया बनाए अब तीन चेन एक दो तीन और इसमें से हम इस तरह से हुक को लेकर इसे निकाल लेंगे एक बन गया फिर से फंदे लेंगे और डबल कुरूशिया तयार करेंगे फिर से तीन चेन बनाएंगे एक दो तीन और इसमें से हुक को लेकर इस तरह निकाल लेंगे फंदे लेंगे फंदे लेने के बाद डबल कुरूशिया तयार करेंगे तो प्रतेक चेन से इसी तरह हमें एक डबल कुरुशिया बनाकर तीन चेन लेना है और इसके बाद इस तरीके से इसे बंद कर देना है जैसे कि यहाँ पर हम ले रहे हैं एक डबल कुरुशिया तियार किये तीन चेन ले लेंगे एक, दो, तीन तीन चेन लेने के बाद में तीन चेन लेने के बाद में आप ये जो देख रहे हैं आप एक और ये एक दो इसमें से हुक को डालेंगे और इस तरह निकाल कर बंद कर देंगे फिर से फंदे लेंगे एक चेन से एक डबल क्रोसिया तयार करेंगे फिर एक दो तीन और यह यहां पर इस तरीके से ले जाएंगे फंदे लेकर निकालेंगे इससे भी बाहर के और निकाल देंगे तो इस तरह से बनाते हुए हम इस round को पुरा complete कर लेंगे, इस तरह से इसे हम गुलाई में बनाकर complete किये, अब इसे यहां लाकर जोड़ देंगे, इस तरीके से, जोड़ दिये, अब फिर एक दो दो chain ले लेंगे, आब देखिए अब हमें, सबसे पहले तो देखिए यह कुछ इस तरह का भी लग रहा है देखने में अब इस पर हम दो चेन लेने के बाद इसी जगह से हम एक डबल कुरुशिया सबसे पहले तयार करेंगे फिर अगला चेन से एक डबल कुरुशिया फिर से अगला चेन से एक डबल कुरूशिया फिर से अगला चेन से दो डबल कुरूशिया ध्यान रखिए दो बीच करते हुए एक चेन से दो डबल कुरूशिया बना रहे हैं यह देखिए इस तरह से अब फिर से दो बार हम एक चेन से एक डबल कुरोशिया तयार करेंगे एक और एक यह हो गया अब एक चेन से दो डबल कुरोशिया एक और इसी चेन से एक और डबल कुरोशिया तो देखिए इस तरह से बनाते हुए इसे हम पूरी गुलाई में कम्प्लिट कर लेंगे इस तरह से देखिए इसे अब लाकर हम यहाँ पर जोड़ देंगे यह बन चुका जोड़ दिए इस तरीके से अब हम यहाँ पर एक चेन लेंगे और इस अस्थान पर हुप को डालेंगे बिना फंदा लिये हुए और दो का एक करेंगे इसके बाद एक, दो, तीन, तीन चेन ले लेंगे और यह जो दो आपको नज़रा रहा है इससे हम हुप को इस तरीके से निकाल कर इससे भी निकाल लेंगे फिर से देखिए पगल के चेन पर हुप को डालेंगे दो फंदा हो गया हमारे पास दो का एक करेंगे अब तीन चेन लेंगे एक, दो, तीन तीन चेन लेने के बाद यह जो दो दिख रहा है यह यह और यह दोनों मेंसे हुप को इस तरीके से निकालेंगे इससे बंद करेंगे फिर से यहाँ पे हम डबल कुरूसिया बनाते हुए इस चीज़ को बनाए और यहाँ पे हम डबल कुरूसिया नहीं बना रहे है डायरेक्ट हम इस तरीके से बनाते चले जा रहे है अगर डबल कुरूसिया बनाएगा तो काफी लंबा हो जाएगा यह इस तरीके से बनाते चले जाएंगे एक दो हुख तीन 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 चेन और ये यहाँ पर हुख को इस तरह से निकालेंगे अब इससे निकालते हुए इससे भी निकालेंगे तो इस तरह से बनाते हुए हम इसे पूरे गुलाई में complete कर लेंगे बनाकर यह देखिए गोलाई में बनाकर complete कर लिए हैं अब इसे लाकर हम यहाँ पर जोड देंगे जोड दिए एक चेंड लेते हुए हैं उनको इस तरह से निकाल लेंगे बाकी जो बचा हुआ उन्हें हम कट कर लेंगे तो यह आपको भी इस तरह से दो बार में यहाँ पर दो लेयर में complete हुआ है अब हम अगला कलर जोड़ेंगे कोई भी कलर आप जोड सकती है अगला कलर देखिए में कहां से चोड़ना है इसे तो सबसे पहले इस तरीके से पलटेंगे किसी भी अस्थान से आप पलट लें देखिए यह जो दिख रहा है इस पे से हम लाकर इसे जोड़ेंगे जोड़ दिये अब एक तो दो चेन ले लिए इसी इस्थान से एक और डबल कुरुसिया बना लेंगे यह हो गया अब आगे पंदेल लेंगे पंदेल लेने के बार देखिए आगे यहाँ पर यह दिख रहा है तो इसमें से हुक को लेंगे और एक डबल कुरुसिया यहाँ पर बनाएंगे फिर से फंदेल लेंगे एक डबल कुरुसिया यहाँ पर बनाएंगे इस चेन से लेकर तो अब आगे देखिए यहाँ पर बनाएं अलग-अलग चेन से अलग-अलग डबल कुरुसिया यहाँ पर फिर से फंदेल लेंगे और अगला पर हुक को डालेंगे यह अगला है हमारा यहाँ पर इस पर हुक को डालेंगे और एक चेन से दो डबल कुरुसिया बनाएंगे एक और इसी से एक और बना लेंगे यह हो गया दो देखिए इस तरीके से प्षिर से हम यहां पए 一वे बनाएंगे यह जो देख रहे हैं यह जो दिख रहा है आप यह जो दिखी रहा है है इसमें से एक डबल कुरोसिया बनाएंगे यानि कि फिर हमें आपे दो बीच करते भी बनाते चले जाना एक बना लिए अगला पे हुप को डालेंगे और एक और डबल कुरूशिय बनाएंगे ये बन गया फिर से अगला पे हुप को डालेंगे ये हो गया और एक चेन से दो डबल कुरूशिय बनाएंगे इस तरह से बनाते हुए हम इसे गुलाई में कम्प्लिट कर लेंगे कम्प्लिट करने के बाद जैसा कि हम इसे एक बार और फिर बना देंगे डबल कुरुसिया जैसा कि हम इस दो लाइन में बनाए हुए हैं दो बार डबल कुरुसिया बनाए ये दो लाइन में हम दो बार बनाए एक ये एक ये दो बार बनाए और तीसरा बार में हम इसे बनाए तो उसी तरह से हम यहाँ भी एक बार एक बार आपको ये गोल बना लेंगे फिर दूसरे लाइन में भी आप इसी तरह से बना लें जैसा कि हम यहाँ पर बनाए हुए हैं और तीसरे line में जो हम ये चीज बनाये हैं उस चीज को बना लें। इस तरह से बनाते हुए आप इसे कई color में बना कर complete कर सकती हैं। तो चलिए हम इसे सबसे पहले complete कर लेते हैं। इस तरह से देखिए इसे 3 color में हम complete किये हुए हैं। अगर आप चाहती हैं इसी design से यानि इसी को बनाते हुए आप table cloth बनाना चाहती हैं, गोल या टीकिया का रूप बनाकर आप bed, sit वगएरा बनाना चाहती हैं या पर्स वगएरा बनाना चाहती हैं तो आप इसे उस तरीके से भी यूच कर सकती हैं, तो हम यहाँ पर देखे, देख सकती हैं आप यह दो बनाए हुए हैं इसके बाद इस color से cream color से एक बनाए फिर इस color से एक बनाए यहाँ पर लाकर जोड़ दिये हैं अब इसे हम cut कर लेंगे कट कर लेने के बाद इसे हम इस तरह से अंदर की और ले आएंगे यह हो गया अब चलिए इसे हम बिचा कर देखते हैं आप इसे अगर कुछ और रूप देना चाह रही हैं तो आप इस तरह से मोती इस पे यहाँ पे डाल करके और यह पेश्ट कर सकती है आप इस तरीके से और भी इसका खुबसूरती बढ़ जाएगा बीच में चाहें तो यहाँ पे डाल सकती हैं इस तरीके से आप इसे पेश्ट कर सकती है तो इस तरह से यह बनकर तयार हो जाएगा अगर आपको आप इसे टिकिया का रूप देना चाहती है और टिकिया बना कर आप इसे जैसे बहुत सारे टिकिया के द्वारा आप लाउज बना सकती है या कोटी बना सकती है पर्स बना सकती है या बेट सीड बना सकती है अगर उसका रूप देना चाहती है तो इस पे आप इस तरह का प झाल झाल